मुम्बरा पुलिस ने अब नशा बेचने वालों के खिलाफ अपनी कमर कसली है दो सो तीरपन ग्राम एमडी नामक नशीला पदार्थ के साथ दो बिक्तियों को मुम्बरा के रेती बंदर से गिरफतार किया गया है नशीला पदार्थ की कीमत 12,65,000 रुपया बताई जा रही ह मुम्बरा पुलिस के डिटेक्शन ब्रांच के उदे किरफन को जानकारी मिली की दो बिक्ति नशीला पदार्थ की बिक्री करने के लिए मुम्बरा रेती बंदर पर आने वाले हैं जिसके बाद मुम्बरा पुलिस के वरिष्ट पुलिस निर्चक मदुकर कड के माग दर्चन में पुलिस निर्चक अरुन शिर्सागर, तीपक घूगे, कमला कर भोय, उदै किरपन, सुदीप, हुलवान, योगेश्ट, पाटिल, छोटु दभाडे, भूशन, खैरनार ये स जाल बताया, दोनों मुंबई के भाई खला की रहने वाले हैं, तलाशी के दौरान इनके पास से 235 ग्राम मेफेडरिन M.D. नामक नशीला पदार्थ मिला, जिसे जब्त कर लिया गया है, एक स्कूटी भी पुलिस ने इनके पास से जब्त की है, कुल मिला कर 12,98,300 रुपे क माल जब्त किया गया है, आरोपी के खिलाफ N.D.P.S. कलम 8 का 22 का 29 के तहट मामला दर्ज कर इन्हें कोर्ट में पेश किया गया, जहां से इन्हें 8 तारिक तक PC मिली हुई है, मुम्रा पुलिस टेचन में हुई प्रेस कांफरेस में वरिष्ट पुलिस निक्षक मधुकर कड क्या जानकारी दी है, उनकी खिलाफ में N.D.P.S. के तहट मामला दर्ज किया है, आगे की इन्विस्टिकेशन P.I.S. मुझा और साब मुम्रा पुलिस टेचन के कर रहे है, उनको 8 तारिक तक PCR मिला हुआ है, इतने का माले से हैं? यह सब मिला के 12,08,9,300 रुपए का मुद्दे माले.